हेलो दोस्तों, आज है 28 सितंबर 2021 और 28 सितंबर 2021 से जितनी भी हरियाणा करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ पिछली हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन करेंगे और हर क्वेश्चन के बारे में इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़ेंगे विद हरियाणा जी के। और लास्ट में आपके लिए हरियाणा जी के का टेस्ट भी आप उसे भी देखकर जरूर देखें। और आप इस करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल को डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम का लिंक भी नीचे है, उससे जुड़कर भी वहां से ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा राज्य में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेला आज़ादी के अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन है तो पैंतीसवां अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेला आज़ादी के अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जाएगा। अब जान लेते हैं दोस्तों इसके बारे में। फरीदाबाद जिले में अगले साल 4 से 20 फरवरी 2022 तक लगने वाला पैंतीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय क्राफ्ट मेला आज़ादी के अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जाएगा। इस मेले का डिजाइन इस तरह से तैयार किया जाएगा कि जिससे मेला परिसर में आने वाले पर्यटकों को आज़ादी के दीवानों की कुर्बानी का पता चल सके। अब दोस्तों मेले का जिक्र हुआ तो इसका पुराना इतिहास जान लेते हैं, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। सूरजकुंड मेले का आयोजन हुआ था सबसे पहले उन्नीस सौ सतासी में और इस मेले को अंतर्राष्ट्रीय मेला का दर्जा मिला था 2013 में। और पढ़ लेते हैं, बत्तीसवां सूरजकुंड क्राफ्ट मेला 2018 में आयोजित हुआ था। सहयोगी राज्य था उत्तर प्रदेश, सहयोगी देश था किर्गिस्तान। और तैंतीसवां सूरजकुंड मेला 2019 में लगा था। सहयोगी राज्य था महाराष्ट्र, सहयोगी देश था थाईलैंड। और चौंतीसवां सूरजकुंड क्राफ्ट मेला 2020 में लगा था। आयोजन हुआ था 1 फरवरी से लेकर 16 फरवरी तक। उद्घाटन किया था राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। सहयोगी देश था उज्बेकिस्तान और सहयोगी राज्य था हिमाचल प्रदेश। इस मेले में 40 देशों ने भाग लिया था। और दोस्तों अब बात करें पैंतीसवां सूरजकुंड क्राफ्ट मेला 2022 में लगेगा, क्योंकि 2021 का कैंसिल हो गया था और ये 4 से लेकर 20 फरवरी 2022 तक लगेगा। इस मेले में सहयोगी देश होगा ब्रिटेन और अभी राज्य घोषित नहीं किया गया है। क्वेश्चन नंबर 2 है, हरियाणा के किस जिले में मनोरंजन पार्क बनाया जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए तो करनाल जिले में मनोरंजन पार्क बनाया जाएगा। अब इसके बारे में जान लेते हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा है कि स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत शहर के लोगों के सैर करने व साइकिलिंग के लिए करनाल जिले में एक मनोरंजन पार्क बनाया जाएगा। इस पार्क पर लगभग साढ़े छः करोड़ रुपए की राशि खर्च की जाएगी। अब दोस्तों जिक्र करनाल का हुआ है तो इसके बारे में कुछ अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट जान लेते हैं। करनाल की स्थापना हुई थी 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को और करनाल को हरियाणा का पेरिस व धान का कटोरा भी कहा जाता है। और हरियाणा राज्य का पहला डाकघर पासपोर्ट केंद्र करनाल में स्थापित किया गया था। और करनाल जिले में राज्य का प्रथम वन स्टॉप सखी सेंटर 2015 में स्थापित किया गया था। और करनाल के घरौंडा में सब्जी उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया गया है और ये इंडो इजराइल पद्धति पर आधारित है।
और हरियाणा राज्य का पहला ऑक्सीवन करनाल जिले में बनाया जाएगा, दूसरा बनाया जाएगा पंचकुला जिले में। और महाराणा प्रताप बागवानी विश्वविद्यालय की स्थापना अंजनी थली करनाल में की गई है। और करनाल जिले में मेडिकल डिवाइस पार्क भी स्थापित किया जाएगा। हाल ही में करनाल के तरावड़ी पुलिस स्टेशन को बेस्ट पुलिस स्टेशन 2020 का भी प्रमाण पत्र मिल चुका है। क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा सरकार ने स्कूली बच्चों को पर्वतारोही के गुर सिखाने के लिए किस चोटी का चयन किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो यूनम चोटी का चयन किया है। अब दोस्तों जान लेते हैं पूरी बात है क्या। हरियाणा स्कूल शिक्षा विभाग प्रदेश के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले दिव्यांग बच्चों को पर्वतारोही के गुर सिखाएगा। इसके लिए विभाग की तरफ से हिमाचल प्रदेश के लाहौल क्षेत्र में 6111 मीटर की ऊंचाई पर स्थित बर्फीली पहाड़ियों से घिरी यूनम पीक का यानी कि यूनम चोटी का चयन किया गया है। और आज़ादी के अमृत महोत्सव और आज़ादी के पचहत्तर वर्ष को ध्यान में रखते हुए पचहत्तर प्रतिभागी बच्चे इस पर्वतारोही अभियान में हिस्सा लेंगे। और उनतीस सितंबर से ये 10 अक्टूबर 2021 तक ये अभियान चलेगा। और इस अभियान में हर जिले से एक लड़का व एक लड़की का चयन किया गया है। अब दोस्तों जिक्र हुआ था एच बी एस सी का, तो इसके बारे में जान लेते हैं। इसकी स्थापना हुई थी तीन नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को सबसे पहले चंडीगढ़ में, लेकिन इसे उन्नीस सौ इक्यासी में भिवानी में शिफ्ट कर दिया। और वर्तमान में इसका चेयरमैन है जगबीर सिंह। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा राज्य में पल्स पोलियो 2021-22 के दूसरे उपराष्ट्रीय टीकाकरण अभियान का शुभारंभ किसने किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने इसका शुभारंभ किया है। अब जान लेते इसके बारे में भी। हरियाणा राज्य में पल्स पोलियो 2021-22 के दूसरे उपराष्ट्रीय टीकाकरण अभियान की शुरुआत करनाल जिले से मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने एक छोटे से बच्चे को पोलियो रोधी दवा पिलाकर किया है। और इस अभियान के तहत 25.7 लाख बच्चों को पोलियो रोधी खुराक देने का लक्ष्य भी रखा गया है। और हरियाणा के 13 जिलों में 26 सितंबर से 28 सितंबर 2021 तक यह सब नेशनल पल्स पोलियो अभियान चलेगा। और साथ ही साथ मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा है कि स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार हरियाणा में जनवरी 2010 से कोई भी पोलियो का केस नहीं आया है। अब दोस्तों इससे मिलते जुलते कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। देश में सबसे पहले अधिसूचित रोग यानी कि नोटिफाइड डिसीज घोषित किया था हरियाणा ने ब्लैक फंगस को। और हरियाणा सरकार ने हरियाणा को मलेरिया मुक्त करने का लक्ष्य 2022 रखा है और टीबी मुक्त करने का लक्ष्य 2025 तक है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी के दो अधिकारियों को राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार मिला है? तो किस यूनिवर्सिटी के अधिकारियों को मिला है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो एच यूनिवर्सिटी के अधिकारियों को। अब जान लेते इसके बारे में। चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार को समाज सेवा के क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन करने पर एक साथ दो राष्ट्रीय अवार्ड हासिल हुए हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने ऑनलाइन कार्यक्रम के माध्यम से विश्वविद्यालय के अधिकारी डॉक्टर भगत सिंह को कार्यक्रम अधिकारी श्रेणी में और तथा स्वयंसेवक की श्रेणी में अभिषेक को राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार 2019-20 से सम्मानित किया है। अब दोस्तों इस यूनिवर्सिटी के बारे में पढ़ लेते हैं। इसकी स्थापना हुई थी 2 फरवरी 1970 को और हिसार जिले में स्थापित है। पहले इसका नाम पंजाब विश्वविद्यालय था, लेकिन इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को इसका नाम बदलकर चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय कर दिया है और वर्तमान में इसका वाइस चांसलर या कुलपति है बी आर कंबोज है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा राज्य का पहला मशरूम सर्वेक्षण किस जिले में किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो यमुनानगर जिले में किया जाएगा। अब जान लेते हैं, हरियाणा सरकार द्वारा वनस्पति जीव जंतुओं की समृद्ध विविधता का पता लगाने और इसे संरक्षित करने के लिए पहला मशरूम सर्वेक्षण 30 सितंबर को यमुनानगर जिले के कलेसर राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभ्यारण्य में किया जाएगा। और इस सर्वेक्षण का मुख्य फोकस होगा मशरूम, यानी कि जैसे मशरूम होता है, एक कवक होता है, फंगस होता है, इनका सर्वेक्षण किया जाएगा। और इसके साथ ही कुछ अन्य पढ़ लेते हैं। इस सर्वे में वन अनुसंधान संस्थान देहरादून से कवक, कीड़े, मिट्टी, जलवायु परिवर्तन, वनस्पति विज्ञान आदि के पंद्रह वैज्ञानिक और साथ ही साथ भारतीय वन्यजीव संस्थान देहरादून से भंगू, तितलियों, मधुमक्खियों आदि के भी दस वैज्ञानिक इसमें शामिल हो गए। अब दोस्तों जिक्र हुआ था राष्ट्रीय उद्यान का, कलेसर राष्ट्रीय उद्यान का, तो दोस्तों यमुनानगर जिले में स्थित है। इसे राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था 8 दिसंबर 2003 को और यह उद्यान लाल जंगली मुर्गे के लिए प्रसिद्ध है और इस उद्यान में साल के वृक्ष पाए जाते हैं और यमुना नदी इस राष्ट्रीय उद्यान के निकट से गुजरती है और महादेव मंदिर भी इसी उद्यान के पास है। और हरियाणा का एकमात्र उद्यान है जो तीन राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, यूपी, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। अब दोस्तों जो हमने पढ़ा उसका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं। और दोस्तों जो भी करंट अफेयर के क्वेश्चन हरियाणा महिला पुलिस हो या फिर हरियाणा एसआई पेपर हो, सब क्वेश्चन हमारी करंट अफेयर से आए थे। अगर आपको करंट अफेयर की पीडीएफ चाहिए तो नीचे लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर What's app पर मैसेज कर सकते हैं और टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं डेली करंट अफेयर के लिए। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा राज्य में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेला आज़ादी के अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जाएगा? तो पैंतीसवां दोस्तों ये चार से लेकर बीस फरवरी 2022 में आयोजित होगा। क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा के किस जिले में मनोरंजन पार्क बनाया जाएगा? तो करनाल जिले में।
क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा सरकार ने स्कूली बच्चों को पर्वतारोही के गुर सिखाने के लिए किस चोटी का चयन किया है? तो यूनम चोटी है दोस्तों हिमाचल प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा राज्य में पल्स पोलियो 2021-22 के दूसरे उपराष्ट्रीय टीकाकरण अभियान का शुभारंभ किसने किया है? तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने किया और करनाल से किया है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के किस यूनिवर्सिटी के दो अधिकारियों को राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार मिला है? तो अच्छी यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं दोनों। क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा राज्य का पहला मशरूम सर्वेक्षण किस जिले में किया जाएगा? तो यमुनानगर जिले के कलेसर राष्ट्रीय उद्यान और कलेसर वन्यजीव अभ्यारण्य में किया जाएगा। अब दोस्तों साथ ही साथ हरियाणा जी के का रिवीजन कर लेते हैं। दोस्तों जो हम साथ ही साथ हरियाणा जी के पढ़ते हैं, बहुत से ज़्यादा क्वेश्चन HSSC के एग्जाम में यहीं से आते हैं, जैसे हरियाणा महिला पुलिस हो या एसआई हो। क्वेश्चन नंबर वन है, राष्ट्रीय वन्य प्राणी कल्याण संस्थान हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? तो बल्लभगढ़ फरीदाबाद जिले में स्थित है और उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर दो है, दो सौ मीटर दौड़ में उड़न सिख मिल्खा सिंह का वर्षों पुराना राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ने वाले धर्मवीर का संबंध हरियाणा के किस जिले से है? तो धर्मवीर बिलोंग करते दोस्तों रोहतक जिले से। क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा के किस खिलाड़ी ने अंडर ट्वेंटी जैवलिन थ्रो में विश्व रिकॉर्ड बनाया था? तो नीरज चोपड़ा ने। क्वेश्चन नंबर चार है, अरावली पहाड़ी की हरियाणा में सबसे ऊंची चोटी छह सौ बावन मीटर कहाँ पर स्थित है? तो महेंद्रगढ़ में एक पड़ता है कुलताजपुर में। क्वेश्चन नंबर पाँच है, किस भौगोलिक संरचना को स्थानीय भाषा में गर कहा जाता है? तो गिरिपाद को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर छह है, हादी ए हरियाणा के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो शेख मोहम्मद है। क्वेश्चन नंबर सात है, सलांजगर गेट किस स्थान पर स्थित है? तो पानीपत में स्थित है। क्वेश्चन नंबर आठ है, रोहतक में जन्मे बनारसी दास गुप्ता की प्रसिद्ध रचना कौन सी है? तो अर्ध कथानक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नौ है, हरियाणा राज्य का अभिलेखागार कब स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ पचहत्तर में किया गया था चंडीगढ़ में, लेकिन अब ये पंचकुला जिले में स्थापित है। क्वेश्चन नंबर दस है, हरियाणा में झूलती मीनार और शेख मूसा की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो नूह या मेवात जिले में स्थित है। अब दोस्तों haryana current affair का रिवीजन कर लेते हैं। ये टॉपिक बेस्ट है क्योंकि दोस्तों अब हरियाणा के जो भी HSSC के एग्जाम होते हैं, अब उनमें हरियाणा जीके के साथ haryana current affair बहुत ज़्यादा पूछे जाने लगी है, क्योंकि हरियाणा महिला पुलिस हो या फिर हरियाणा एसआई पेपर हो, उसमें हरियाणा जीके से ज़्यादा haryana current affair के 10 से 12 क्वेश्चन पूछे गए थे और सभी क्वेश्चन हमारी करंट अफेयर से ही आते हैं दोस्तों, इसकी बात की गारंटी देता हूँ। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस जिले में प्रदेश का तीसरा एलिवेटेड ट्रैक बनेगा? तो दोस्तों ये तीसरा बनेगा कैथल में, पहला बना था रोहतक में, दूसरा बन रहा है कुरुक्षेत्र में और तीसरा बनेगा कैथल में।
और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और दोस्तों हमने 2020 की कंप्लीट कर दी है कब की, अब 2021 के रिवीजन कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा के किस क्रिकेटर ने चंडीगढ़ में कैब सर्विस शुरू की है? तो कपिल देव ने शुरू की है दोस्तों ये। और ये है क्या? तो चंडीगढ़ में एक ऐसी कैब सर्विस शुरू हुई है जो मुसीबत के समय महिलाओं को तुरंत मदद पहुंचाएगी। और यह कैब सर्विस कपिल देव की कंपनी है वाओ कैब्स ने शुरू की है। और इसकी कंपनी की ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना होगा तब ये हेल्प करेगी। क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा प्रदेश के पहले जेल रेडियो स्टेशन का उद्घाटन किसने किया था? तो रणजीत सिंह ने किया था दोस्तों। और 16 जनवरी 2021 को पानीपत जेल में किया था पहले जेल रेडियो स्टेशन का उद्घाटन। और ये जेल मंत्री है रणजीत सिंह। और इस रेडियो स्टेशन की शुरुआत तिनका तिनका फाउंडेशन ने की थी। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा प्रदेश में कोरोना का पहला टीका किसे लगाया गया था? तो सरोज बाला को लगाया गया था। और ये कहाँ पर रहने वाली है? तो पंचकुला के सेक्टर चार में स्थित सरकारी डिस्पेंसरी की सरोज बाला को प्रदेश का पहला कोरोना का टीका लगा था। और मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस मुहिम की शुरुआत की थी। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा प्रदेश में जीएसटी पीवी ऐप को किसने लॉन्च किया था? तो दुष्यंत चौटाला ने लॉन्च किया था, ताकि जो भी कर संबंधित जानकारी वह अच्छी तरह से मिल सके। क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा सरकार हरियाणवी कलाकारों को प्रोत्साहित करने के लिए क्या शुरू करने जा रही है? तो फिल्म सिटी बनाएगी पिंजौर और गुरुग्राम में। और साथ ही साथ हरियाणा सरकार हरियाणवी कलाकारों को प्रोत्साहित करने के लिए राज्य स्तर पर हर साल अवार्ड भी देगी। क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा सरकार ने क्षेत्रीय परिवहन प्राधिकरण इनकी आरटीए का नाम बदलकर क्या रखा है? तो जिला परिवहन अधिकारी इनकी डीटीओ रखा है। क्वेश्चन नंबर आठ है, हरियाणा का ऐसा कौन सा पहला जिला है जो पराली और फसल अवशेषों से सीएनजी गैस उत्पादित करेगा? तो कैथल। क्वेश्चन नंबर नौ है, हाल ही में रामजी लाल का निधन हो गया है, वह हरियाणा से कितनी बार राज्यसभा सांसद रह चुके हैं? तो दो बार रह चुके हैं दोस्तों। और कब कब रह चुके हैं? तो रामजी लाल भजन लाल के समय में उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ चौरानवे में रह चुके हैं। और दोस्तों जल्द ही आपके लिए haryana current affair का एक बहुत बड़ा धमाका होगा दोस्तों, एक ऐसी सीरीज शुरू करेंगे जिससे बाहर कोई भी करंट अफेयर नहीं आएगी। क्वेश्चन नंबर दस है, हरियाणा के किस विभाग को पहली बार राष्ट्रपति उत्कृष्ट सेवा मेडल मिला है? दोस्तों पहली बार मिला है नागरिक सुरक्षा विभाग को, और ये हरियाणा के इतिहास में पहली बार इस विभाग को यह मेडल मिला है और इसको राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दिया है। और क्यों दिया है? तो यह पुरस्कार नागरिक सुरक्षा विभाग को गुरुग्राम के चीफ वार्डनर रोहित शर्मा ने प्राप्त किया है और कोरोना के टाइम में लोगों और जरूरतमंद लोगों की मदद के लिए यह मिला इन्हें।
लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा के किस जिले में पेंट निर्माण संयंत्र स्थापित किया जाएगा? बहुत से बच्चों ने राइट आंसर दिया, थैंक यू सो मच. और दोस्तों स्थापित किया जाएगा ऑप्शन सी पानीपत जिले में, और बिरला ग्रुप कंपनी से स्थापित करेगी लगभग ग्यारह सौ चालीस करोड़ रुपए की लागत से सत्तर एकड़ में। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हरियाणा के किस गांव में जीवों के नॉलेज के लिए ज्ञान केंद्र बनाया जाएगा? अगर आपको इसका आंसर पता तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, और साथ ही साथ जो अन्य ऑप्शन दिए गए इनके बारे में भी बताने की कोशिश करना, क्योंकि जब भी हम क्वेश्चन के बारे में लिखकर देखते हैं तो लिखने से हमें क्वेश्चन लंबे समय तक याद रहता है, उसका फायदा आने वाले एग्जाम में हमें मिलता है। तो प्लीज़ कमेंट जरूर करना, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और Telegram channel का नीचे दिया उसे भी ज्वाइन करना। Thank you so much.